पहले से सब रिकभरी में है सब अच्छा से ठीक हो रहा है देरे देरे और देखे जो छोटे बच्चों को ज्यादा हो रखाता देखे अब पहले से ज्यादा कम चुका है बस थोड़ा बहुत बच रहा है तो भी एक से दो दीन के अंदर ही सब ठीक हो जाएगा और आपका फा अपने फारम में 2-3 दिनों से डेली आग लहर आते हैं दोस्तों रात के समय में और आज भी लारा ने देखें एक बड़ा सा लकडी हमने ले लिया है टोना है दोस्तों तोटल रात लहरेगा और सुबह 8-9-10 बजे तके लहरता रहेगा है पूरा अच्छे से टमपरिचर रहे चैठी दोस्तों मनाया जा रहा है कल दोस्तों 14 जैनवरी को बहुत लों मनाए थे आर्ज तो भीहार में हमारे हैं आज मनाया जा रहा है सुबह तो टोटल काम अबering कर लिए है और आग लह रहा है था आग तो टोटल हो जल चुका था खतम हो चुका तो बकरी वहीं पर सारी बैठी हुई है और इधर दाना पानी हो चुका है बस कहां में डॉक को था नड़ी साइड टहला देंगे गुरा फिरा देंगे और अंदर चलके आपको बकरी का एक बच्चे को स्थिति दिखला देते हैं सर्दी खासे जीन को हो रहा था ऐसा उनका रिकवरी है नहीं है और ज्यादा बढ़ गया है तो अंदर चलते हैं और फिर आपको दिखलाते हैं पहले से सब रिकवरी में है सब अच्छा से ठीक हो रहा है धीरे धीरे और देखे जो छोटे अधर आग डेली रात में चलेगा न जल्दी रिकवर कर जाएंगे सर्दी खासी से और फारम भी गीला हो रखाया दोस्तों और बहुत भाई कमेंट भी करते हैं कि आपका फारम गीला है तो भाई ठंड में थोड़ा बहुत फारम गीला रहता है और बड़ी चीज नहीं है अधर अजस्ट करना पड़ता है बस एक दो महने के बात है बस एक महने की और बात है बस जिनवरी गया फिर फेर फरवरी आजयाए फिर इतना गीला नहीं रहाएंगा फार धूप अच्छे सूगेगा तो फारम भी अच्छे से सूख जाए और अभी तो और कुछ काम है नह उसको इंजेक्षन देना है तो एकाद घंटे बाद उसको देंगे अभी डॉक को लेकी चलते नदी साल उसको टाला देते हैं बाकि आभी बक्री को बैठने देते हैं राम से धेखते हैं लेट से थोड़ा आगर मौसम खुल जाएगा तो खोलेगे नहीं नहीं उसम खुलेगा तो फिर लेट से खोलेंगे अचै कुछ कि यह जोस्तो भी चंकी को इसे खानेगे शिल्ग श्मक्रा लिंद म५िडुन evaluists कि अब हाशिए फाल की के बचा ओर हो रहना पड़ेगा और चिकन था उनका और इधर लाली का खाना हो रहा है थंडा इसमें सेरेलाइक है दोस्तो Cinkie अभी दगें चिन लाली को दे दिये हैं लाली अराम नीचे से पीजाएगी और पानी जैसा रहता है दोस्तों और को फूब यहां नहीं ख़िम और proven пानी नहीं है और केल्सीम दो बीसवी से मेल इसको दे रहें डेली ताकि जो यह थोड़ी दूबली हुई है जल्दी से रिकवर कर जाए बस भगवान से दूगा मांग रहे थे दोस्तों कि लाली बस ठीक हो चुकी है अच्छे से खाना पीना स्टार्ट कर चुके देखे आम से खाना खा रह और फारम पूरा जादा गीला हो जाएगा आज इनको रहने देंगे अभी सारी बक्री निकल रही है बाहर चराइप फिर गाय को भी लेकर चलना है दोस्तों देख सकते हैं अभी सारी बक्री आ चुकी है और थोड़ा धूब लेट से उखता है दोस्तों इस वजह से इस महीने से जनवरी जब खतम हो जाएगा तो फरवरी की टाइम से भूसा उसा अपने फारम पर आ जाएगा बगरी को एक टाइम भूसा देंगे और एक टाम चराइप रखेंगे फिलाल में अभी तो कुछ करके मैनेज करना है इनको कैसे भी कर बक्री आगे बढ़ते बढ आ रहते तब तक इतना बक्री फारम साइड निकलना स्टार्ट कर दी थी इनको फिर से उधर लेके जा रहे हैं क्योंकि बाकी बक्री उस सेड ही है और यह कुछ दस पीस बखर बखरी इस से निकल रहे थी तो इनको लेके चलते हैं उधर जोड़ने मिला भी इधर ही चरने फिर फारम साइड ले जाएंगे तो बक्री को बहुत दूर लिखा गया है तो सारी बखरी हमारी जो फारम है वहां से लगवक्त दूर आ चुके चराई करने के लिए और यहां पर देखे सामने आपको जंगल में वहां पर नील गाई बहुत सा रहा है आपको दिखलाते हैं पास पास में है और बाकी बक्री सब इधर ही चड़ रही है कि देखें यहां पर सारी बख्रिया भी चऴ रही है है अनुद की अगया ही पत्सक्त दूस्तव फिल राद मैं भी सारी बक्री को अंदर कर दिये हैं साम हो चुगा था पांच बच चुगा था और इनको आज दिये हैं दोस्तों पीने के लिए फारम थोड़ा गीला हो रखाता तीस वज़ास नहीं दिये हैं कि ज्यादा पानी पियेंगे तो फिर ज्यादा पेसाब भी करेंगे और फारम ज्यादा गीला भी होगा तीस वज़ास से आज इनको दलिया नहीं दिये हैं और बखरी अंदर क आग भी अभी नहीं जला है आग इनका 9 या 10 वज एक आसपास में आग फारम के अंदर लगाएंगे आग जला देंगे लगडी बोर देंगे फिलाल में दोस्तो मुरी का पानी खत्म हो चुका है तो पानी का डबा में बस पानी लगाना है फिर मार्केट निकलना है डॉग का चीकल लाने के लिए यह वाला काम कर लेते हैं अध़ हो चुका है टाइम के बात रहे तो नौ बज रहा है दोस्तो और डॉगों को तो आपने देखा ही हमने खाना उना दे दिया था खाचुकी है और मुरी का दाना भी हमने अंदर बान दिया है मुरी का भी दाना कंपलीट अब फिलाल है दोस्तो रात में फारम के अंदर आग लहराने का देख सकते हैं बकरी अभी आग हमने लहराया भी नहीं है बकरी पूरा लकडी के आके आसपास में घेर ली है जल्दी से आग लहरे फिर जल्दी से इनका गर्महाट मिलेगा और हम अपने फारम में 2-3 दिनों से से देली आग लहरा आते हैं दोस्तो रात के समय में और आज भी लहराया देखीं एक बड़ा सा लकडी हमने ले लिया है टोना है दोस्तो बड़ब चे पाच फिट का एक टोना है एक और उसके साथ एक ए हमने लेलिया है एक छोटा वाल यह है जो पूरा रात लहरे गा दोस्तों पोाल लहार आने से क्या होता है ना पोाल एक दुग престंपरिचर रखता है उसके बाद उसका टमपरेचर डाउन हो जाते है रेकिन लकड़ि से क्या होता है लकड़ि रात लहरता है और शुबह भोर में जब थंड ज़्यादा गिरता है दो बजे से ज़्यादा और इनको सपोर्ट मिलता है आग से ताकि इनको ज़्यादा ठंड असर नहीं करता है यह थोड़ा पलस पॉइंट होता है ताकि आप जब भी लह रहा है तो लकडी लह रहा है आपके पास अगर लकडी लब्द है यह आप लकडी कैसे भी करके अपनी बकरी को सरवाइब कराना है फिलाल में भी आग को लहराते हैं दोस्तो लकडी उगडी हमने ले लिया है छोटा छोटा टुकडा लहराने के लिए इधर एक बोडी ले लिया है जो अभी वहाँ लहराएंगे और उसके बाद आग लहरा रहे हो बहुत अच्छा चीज है लहराय करो इसके लिए अच्छा कमेंट कोई नि करता तिर्फ जितना भी करेंगे बूरा कमेंट ही करेंगे कि फारम आपका गिला है फारम आपका गिला है यह है देखें पूरा पाच फिट का ये लकड़ी है और ये तीन चार फिट का एक टोना है इधर एक टोना रखा हुआ है दो फिट का तोटल रात लहरेगा और सुबह आठ नौ दस बजे तके लहरता रहेगा है पूरा अच्छे से टमपरिचर रहेगा फारम का और एक भी बखरी को सरदी खाती नहीं जो भी है सब ठीक हो जाएगी कुछ दिनों का अंदर ही दोस्तों अभी बगीरा को चिकन काटे थे तो चिकन का जो पंजा होता हो देखें इसको खाने के लिए देखें अराम से इसको दात क्योंकि जब चोटा जर्मन सबट कोई भी डॉक का बच्चा होत चोटे मिनट दात आता है तो बाइट करना सीखता है हो कुछ जुता हुता काड़ देगा चपल काड़ देगा कुछ भी देखे भी उसको दे दिये हैं अराम से खायगा इधर एक इधर इसको भी दिये थे तो एक देखे वाई इसकी मा आ गई है कुहू को भी दिये थे लो आहरे हो है कि ऊपाल को डाव डात उसको रातका खाना दे दोस्तव और चावल के साथ और यूब चिकनों कोई कमी नहीं है और पहलो लाली चुकू लगाव धी देते हैं वो खाने देते हैं दोस्तों फिलाल में तो फारम में हमने आगूग जला दिया है बगड़ी के पास बगड़ी वह आराम से वहां पे है अभी सब आग के पास और फिलाल मितर मुर्गी सड़ा गए थे मुरी का भी हमने दाना और पानी दोनों चीज़ लगा दिया है